ASSALAM U ALAIKUM. अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। हलवा पूरी कचौरी छोड़ें, बरसात के मौसम में ये मज़ेदार नाश्ता आज घर वालों को बना के दें। घर में सिर्फ एक अंडा रखा है तो सिर्फ एक अंडे से आप पूरे घर के लिए मज़ेदार नाश्ता तैयार करके घर वालों को दें और फिर देखें क्या तारीफ़ें होती हैं। तो आज हम बनाएंगे बाकर खानी साइज़ के खस्ता करारे ढेर सारे छोटू पराठे। किस तरीके से बनेंगे, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी पसंद आए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। स्टार्ट करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे जी सबसे पहले पराठों का डो तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने 2 कप मैदा लिया है। आप फ़ाइन आटा भी ले सकते हैं, गंदम का आटा भी ले सकते हैं, लेकिन जो भी आटा लें छान के लीजिएगा क्योंकि बरसात का मौसम है, कीड़े वगैरह होते हैं, तो छान के लें ज़्यादा बेहतर है। 1/4 टीस्पून हम इसमें डालेंगे नमक और ½ टीस्पून हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर और 1 टेबल स्पून हम इसमें जमा हुआ घी डालेंगे। इससे हमारे जो पराठे हैं ना वो बड़े अच्छे खस्ता करारे बनेंगे। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छा सा पहले मिक्स करना है ताकि ये सारी चीज़ें आटे के साथ अच्छी सी मिक्स हो जाएं। इसके बाद हम यहाँ पे डो तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने 1 कप पानी लिया है और ये हल्का सा गर्म है क्योंकि बारिशों का मौसम है, थोड़ा सा ठंडा मौसम है, तो हल्का सा हम गर्म पानी ले लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए यहाँ पे नरम डो तैयार करेंगे। जैसे आप नॉर्मली पराठों का डो तैयार करते हैं बिल्कुल वैसा ही हमें डो यहाँ पे तैयार करना है। ये देखें, ये इतना नरम होना चाहिए। 2 कप मैंने मैदा लिया था, तो 2 कप मैदे में पूरा का पूरा 1 कप पानी का यूज़ हुआ जो मैंने आपको दिखाया था। 1 टेबल स्पून ऑयल लेंगे और थोड़ा सा ऑयल हम इस तरह से डो के ऊपर लगा देंगे ताकि हम इसको जब रेस्ट के लिए रखें तो ऊपर इसके पापड़ी ना जमे, ठीक है। और उसके बाद गीले कपड़े से इसको कवर कर देंगे और तकरीबन 20 मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे। जब तक डो सेट हो रहा है हम यहाँ पे स्टफिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए 1 टेबल स्पून ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। अब यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की चॉप करके प्याज ली है और इसमें 1 टीस्पून डालेंगे साबुत सफ़ेद ज़ीरा। आंच को हम यहाँ पे मीडियम रखेंगे और मीडियम आंच पे हमने प्याज को हल्का सा फ्राई करना है। थोड़ा सा बस इसको नरम करेंगे, तकरीबन 1 से 1.5 मिनट तक बस हम इसको पकाएंगे और प्याज को यहाँ पे नरम होने देंगे। जब प्याज हल्की सी यहाँ पे नरम हो जाएगी इसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर। ये भी एक मीडियम साइज़ का टमाटर है, ठीक है, रफली काट के हम इसमें डालेंगे और यहाँ पे इसको मिक्स करेंगे, ठीक है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे मसाले। मसाले सिंपल से जाएंगे जो हर किचन में मौजूद होते हैं। ½ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर और हाफ़ टी स्पून कुटी हुई काली मिर्च और हाफ़ टी स्पून इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा और हाफ़ टी स्पून इसमें जाएगी हल्दी। अब यहाँ पे हमने इसको इतना पकाना है कि ये जो टमाटर है ना ये हल्के से नरम हो जाए, लेकिन इसमें मैं थोड़ा सा तकरीबन 1 टेबल स्पून के बराबर पानी डालूंगी ताकि टमाटर जल्दी गल जाए। बस टमाटर को यहाँ पे नरम होने तक और जो पानी डाला था उसको ड्राई होने तक पकाएंगे। अब देखिए पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है, टमाटर नरम हो चुके हैं। बस आपने इस बात का ध्यान रखना है कि पानी इसमें नहीं होना चाहिए मिक्सचर में, वरना क्या होगा कि आपके जो पराठे हैं वो खस्ता नहीं बनेंगे। अब बस हमने चूल्हा बंद कर देना है। यहाँ पे एक अदद बॉयल किया हुआ मेरे पास अंडा है और अंडा हम इसमें कद्दूकश करके डालेंगे। घर में कभी कभी ऐसा होता है ना कि अंडा सिर्फ एक रखा हुआ होता है और समझ नहीं आता कि क्या करें, तो आप सिर्फ एक अंडे से भी पूरे घर के लिए नाश्ता बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखें अंडे को मैंने कद्दूकश कर लिया है। इसमें 2 कटी हुई हरी मिर्चें डालेंगे, थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया और इसको मिक्स करेंगे और ये स्टफिंग हमारी यहाँ पे तैयार हो जाएगी। इसको अच्छा सा मिक्स करना है, ठीक है। तो बस ये देखें यहाँ पे ये काम हो चुका है और इसको हम किसी भी बर्तन में निकाल लेंगे। अब आप कहेंगे कि इतनी सी स्टफिंग इतने सारे पराठों में कैसे पूरी आने वाली है, तो बस आप रेसिपी देखें और फिर देखें क्या कमाल होता है इंशाल्लाह। तो स्टफिंग यहाँ पे हो चुकी है, इसको साइड पे रखेंगे, इसका काम ख़त्म हुआ है, इसको ठंडा होने देते हैं। और दूसरी तरफ जो डो हमने रेस्ट होने के लिए रखा था, अब इसको रखे हुए तकरीबन 20 मिनट हो चुके हैं और डो हमारा यहाँ पे नरम हो चुका है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखें ये बड़ा बेहतरीन यहाँ पे सेट हो चुका है। यहाँ पे अब देखो इसको रखे हुए काफ़ी टाइम हो गया है ना, तो आप इसको 1 से 2 मिनट के लिए अच्छा सा गूंद ले ताकि ये बड़ा अच्छा नरम हो जाए, ठीक है। तो बस इस तरीके से हमने इसको गूंद लेना है, तकरीबन 1 मिनट के लिए आप इसको दोबारा गूंदें, ठीक है। ये देखें ये इस तरह से। और इसके बाद हमने क्या करना है, इसके पोर्शन करने हैं। हमने 2 कप मैदा लिया था, तो 2 कप मैदे से तकरीबन हमने 5 पेड़े बनाने हैं, ठीक है। तो ये देखें इस तरीके से हमने ये सारे पेड़े तैयार कर लेने हैं। ये देखें ये हमारे पास 5 अदद पेड़े यहाँ पे तैयार हो चुके हैं, इसको साइड पे रखेंगे। अब यहाँ पे कुछ और काम कर लेते हैं। 3 टेबल स्पून हमें पिघला हुआ घी या फिर बटर चाहिए होगा, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि घी लें तो ज़्यादा बेहतर है। और इसमें 2 टेबल स्पून या तो कॉर्नफ्लोर या तो मैदा, जो भी दोनों चीज़ों में से आपके पास मौजूद हो वो लेना है और इसमें डालना है और उसको अच्छा सा यहाँ पे मिक्स करना है और ये इस तरह का पेस्ट हमें तैयार कर लेना है, ठीक है। तो बस इसकी मिक्सिंग हो चुकी है, इसका काम भी ख़त्म हुआ, इसको साइड पे रखेंगे। अब हमने क्या करना है, खुश्का लेना है, थोड़ा सा सरफेस के ऊपर छिड़केंगे, सरफेस पे थोड़ा सा खुश्का छिड़केंगे, पेड़ा लेंगे और पेड़े को यहाँ पे बेल लेंगे। जैसे आप रोटी बेलते हैं, पराठा बेलते हैं, बिल्कुल उसी की साइज़ का ही हमने इसको बेलना है, ठीक है।
ये देखें, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा। अगर आपके घर में रोटी छोटी बेली जाती है तो थोड़ा सा बड़ा कर लीजिएगा, हमें थोड़ी सी बड़ी रोटी चाहिए होगी। और इसके बाद हमने क्या करना है, ये जो हमने मिक्सचर बनाया था घी और मैदे का, ये हमने इस पर इस तरह से अच्छा सा फैला लेना। 1 टेबल स्पून हमने ये बैटर डाला, ब्रश की मदद से फैला लिया पूरे रोटी पर, और थोड़ा सा खुश्का लेके हम इस तरीके से इसको छिड़केंगे। और उसके बाद उसी साइज़ की दूसरी रोटी बेल के मैंने इसके ऊपर इस तरह से रख दी है। ठीक है, कहीं से आगे पीछे हो रही है तो आप इसको अच्छे से सेट कर लें। हाफ टेबल स्पून वही घी वाला मिक्सचर, घी और मैदे का मिक्सचर ये रखेंगे और ब्रश की मदद से पूरी रोटी पे आपने इसको अच्छा लगाना है। अगर ठीक से लगाएंगे नहीं तो लेयर्स अच्छी नहीं बनेगी। थोड़ा सा खुश्का लेंगे, ये छिड़केंगे, ठीक है। और मैदे का खुश्का है ये याद रखिएगा, हमने मैदे का डो बनाया है तो मैदे का ही हम खुश्का रखेंगे। और ये तीसरी रोटी भी हम उसी तरीके से बेल के इसके ऊपर रखेंगे और दोबारा से ये मैदे का मिक्सचर लगाएंगे, ब्रश की मदद से फैला देंगे और खुश्का छिड़केंगे। और ये चौथी रोटी भी हम इसके ऊपर इस तरीके से रखते जाएंगे। मकसद ये है कि हमने जो 5 पेड़े शुरू में बनाए थे, बस वही 5 पेड़े हम बेलते जाएंगे और एक दूसरे के ऊपर रखते जाएंगे, लेयर्स बनाएंगे।
ये हम।
मिक्सचर जो है मैदे का और घी का ये लगाएंगे और ब्रश की मदद से फैला देंगे और थोड़ा सा हमने ये खुश्का छिड़कना है, ठीक है। और ये एक और रोटी जो है हम इसके ऊपर इस तरह से बेल के रखेंगे, ठीक है। इसको सेट कर लें अच्छे से, जहाँ से ये निकल रहा हो बराबर हो जाए। जो 5 पेड़े मैंने आपको दिखाए थे उन पांचों पेड़ों को बेल के हमने इस तरीके से लेयर बाय लेयर रखा है। और अब आखिर में थोड़ा सा इसको बेलेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक भी जाएं और सेट भी हो जाएं। हल्का से हल्के हाथ से आपने बेलना है, दबा के नहीं, वरना फिर लेयर्स ख़त्म हो जाएंगी। और आखिर में हम फिर से ये मिक्सचर लगा देंगे मैदे का और घी का, ठीक है। पूरे रोटी पर, पराठे पे आपने अच्छा सा लगा लेना है ताकि लेयर्स अच्छी आ जाएं। और इसके बाद थोड़ा सा खुश्का हम इसके ऊपर छिड़केंगे। ये काम आप चाहें तो रात को भी करके रख सकते हैं, सुबह में ये काम जल्दी हो जाएगा, बल्कि 5 मिनट में आपके ये पराठे बन जाएंगे अगर ये काम आपका पहले से हुआ हुआ होगा। तो इस तरीके से हम इसको करेंगे रोल और यहाँ पे हम इस तरीके से इसको कट करेंगे। और ये मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखें ये कितनी सारी माशाल्लाह से हमारे पास लेयर्स आई हैं। इस तरह से इसको दबाएंगे और ये एक पेड़ा हमारा तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से आप ये पेड़े बनाएं रात को और फ्रिज में रखें, सुबह में काम आपका मिनटों में हो जाएगा। ये देखें ये एक और मैंने कट कर लिया है, ये देखें कितनी सारी माशाल्लाह से लेयर्स हैं। इस तरह से हम इसको दबा देंगे। तो ये जो छोटू पराठे हैं ना, मैंने आपको काफ़ी तरह से बनाना सिखाए हैं, तो उनमें से एक तरीका ये भी है। तो यहाँ पे मेरे पास 7 पेड़े बने हैं, 7 पराठे बनने जा रहे हैं। अगर आप थोड़ा सा साइज़ छोटा रखेंगे पराठे का और मज़ीद, तो आपके 8 से 9 पराठे भी बनेंगे। जो मैंने आपको बिल्कुल छोटे साइज़, बंद साइज़ के पराठे भी बताए हैं, ये थोड़ा सा बड़े साइज़ का बनेगा। अब हम क्या करेंगे, खुश्का थोड़ा सा लगा दिया है और इसी पेड़े को लेके हल्के हाथ से हमने इसको बेलना है, एक हथेली की साइज़ का, ज़्यादा नहीं। और इसके बाद ये जो स्टफिंग हमने तैयार की थी ये 1 टेबल स्पून ही जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी क्योंकि बिल्कुल छोटा सा पराठा है तो स्टफिंग भी बिल्कुल कम जाएगी। अब देखिए सारे पराठे बनाने के बाद भी ये स्टफिंग बची है, तो मतलब आपके 8 से 9 पराठे आराम से इस स्टफिंग से बन जाएंगे। अब ये आखिरी वाला मैं आपके सामने बना के दिखा देती हूँ। स्टफिंग रखने के बाद इस तरह से हम फोल्ड करते जाएंगे, जिस तरीके से आप कचौरी बनाते हैं ना इसी तरीके से इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे। इस तरह से हमने हल्का सा दबा देना है और बिल्कुल हल्के हाथ से बस इसको ये देखें इस तरह से आप बेल दें, ज़्यादा नहीं, हल्के हाथ से हम इसको बेलेंगे और ये हथेली की साइज़ का एक पराठा तैयार हो जाएगा। तो आप ये साइज़ भी रख सकते हैं, इससे छोटा साइज़ भी रख सकते हैं। इससे छोटा साइज़ रखेंगे तो पराठे आपके ज़्यादा बनेंगे। अब हम इनको फ्राई करेंगे। दूसरी तरफ मैंने घी गर्म होने के लिए रख दिया है, आधे मैं फ्राई कर चुकी हूँ, आधे आपके सामने करूँगी। और घी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, ये याद रखिएगा। और पराठे डालेंगे। आंच को यहाँ पे मैंने मीडियम रखा हुआ है, मीडियम आंच पे बस हम इनको फ्राई करेंगे। आप चाहें तो कम ऑयल में भी कर सकते हैं, लेकिन ये पराठे ऐसे हैं कि इनको प्रॉपर घी मिलेगा तभी ये खस्ता बनेंगे। ठीक है, अब दोनों तरफ से बस हम इनको फ्राई करेंगे और कलर आने देंगे। ये देखें ये एक साइड से कलर आ गया है हल्का सा, ठीक है। और फिर ये देखें इस तरह से उलटते पुलटते हुए हमने दोनों तरफ से इसको कलर देना है और अच्छा सा क्रिस्पी कर लेना है। ये बहुत ज़बरदस्त पराठे बनते हैं, जैसे बाकर खानी खस्ता करारी होती है बिल्कुल उसी तरीके से ये छोटू पराठे तैयार होते हैं। मैंने आपको काफ़ी तरीके से ये पराठे बनाना सिखाए हैं, तो उनमें से एक तरीका ये भी है, आप इस तरीके से भी ये पराठे बना सकते हैं। ठीक है, तो ये देखो दोनों तरफ से बड़ा अच्छा सा कलर आ गया है। पराठे हमारे क्रिस्पी हो चुके हैं। मीडियम आंच पे हम इनको फ्राई कर रहे थे और जब पराठों पे ये कलर आ जाएगा तो इसके बाद हमने इसको निकाल लेना है। तो ये देखें, अभी जब मैं ये वीडियो अपलोड करूँगी तो शायद मौसम चेंज हो चुका होगा, लेकिन जिस दिन मैंने ये पराठे बनाए थे तो कराची में हल्की हल्की सी ठंड थी और बड़ा ज़बरदस्त मौसम था। उस मौसम में ये पराठे जी बड़ा ही मज़ा दे रहे थे। तो बस अगर आपका भी इस तरह की कोई मज़ेदार चीज़ सुबह में खाने का दिल चाहे तो आप बना सकते हैं। और नाश्ता हो, चाय ना हो गर्मा गर्म तो फिर कैसे मज़ा आएगा। और कराची वालों की तो सुबह बग़ैर चाय के हो ही नहीं सकती। तो जी हमारी गर्मा गर्म चाय भी यहाँ पे तैयार हो चुकी है। आवाज़ मैं आपको चेक करवा देती हूँ। ये देखें इस तरह से खस्ता करारे बाकर खानी जैसे हमारे मज़ेदार पराठे तैयार हो चुके हैं। सुबह की चाय के साथ आप इसको खाएं, आपको मज़ा आने वाला है। तो ये देखें इस तरह के पराठे और अंदर बड़ी ज़बरदस्त स्टफिंग हुई हुई है। और सबसे अच्छी बात यह कि पराठे का साइज़ भी छोटा है, तो अगर आप डाइटिंग पर हैं तो ये छोटा पराठा भी आपके लिए काफ़ी होगा। ठीक है, तो ये मैं आपको अंदर से दिखा देती हूँ। ये देखिए ज़बरदस्त इसकी स्टफिंग मैं आपको ये देखिए लच्छे देखें माशाल्लाह से ढेर सारे लच्छे हैं, स्टफिंग इसके अंदर बड़ी ज़बरदस्त भरी हुई है। और अब यहाँ पे मैं टेस्ट करूँगी उससे पहले कि ये ठंडे हो जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा एक तरीका है इस तरह से खाने का, तो मैं पहले इसको ऐसे टेस्ट करूँगी। अगर आपका भी दिल चाह रहा है, मुंह में पानी आ रहा है, तो मैं कहूँगी कि कल ही ये मज़ेदार रेसिपी बनाएं। और ये जो स्टफिंग बची थी इसके साथ भी मैं ट्राई करूँगी। तो बस मैं यही कहूँगी कि एक दफ़ा ट्राई ज़रूर करें क्योंकि बड़ी मज़ेदार रेसिपी है और मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसी।